सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासिया, कैसा रहेगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी अगर किसी इनसान से दूर होने के बाद भी, आप उसे नहीं भूला पा रहे हो तो, उसकी वजह सिर्फ प्रेम है क्रोध एक ऐसी स्थिती है, जिसमें जीब मन से अधिक तेजी से काम करती है ना संगर से ना तकलीफ, तो क्या मज़य जीने में, बड़े बड़े तुफान थम जाती हैं, जब आग लगी हो सीनी में अच्छे रिजल्ट लाने के लिए, बातों से नहीं, रातों से लड़ना पड़ता है आज का पंचांग, 11 अप्रेल 2026 दिन गुरुवार, चैतर मास के शुकलपक्च के त्रेतिय तिथी, दुपहर तीन बच कर तीन मिलट तक रहेगी, इसके उपरान चतुर्थी तिथी प्रारम हो जाएगी, कृती का नामक नक चत्र, रातरी एक बच कर अर्थीस मिलट तक रह आज का भी जीत महुरत, अर्थाद दिन के सबसे सुप समय, विपहर 12 बच कर 2 मिलट से, 12 बच कर 52 मिलट तक रहेगा, आज चंद्रमा मेश राशी पर शुबा 8 बच कर 40 मिलट तक रहेगी, इसके उपरान प्रिशब राशी पर संचार करेगी, राश्शूर या मीन राशी प प्राप्त कर शकते हैं, इसलिए अपने कारियों में पूरी निष्ठा और शिमर्थन बनाए रखी, धर्मकर्म शिमर्थन मामलों में भी आपका रुज्धान बना रहेगा, पुराने निवेशों से अच्छा फायदा होर शकते हैं, जिससे आपके आर्थिक इस्तिती में श किस्तु के महत्तु को समझेंगी भागया आपके साथ है फिर भी आपको कोई भी कदम उठाने से पहले बार-बार शोच लेना चाहिए या बड़ों से सलाह ले लेनी चाहिए आप भवनाओं की बाढ़ को अनुभव करेंगी पुराने दोस्ते या परशित के सामने आने से बलकि कुछ नया और रोमान्शक कार्य का इंतजार करें अगर आप पेंशिल की तरह किसी के जीवन में खुश्या नहीं लिख सकती तो रवड बनकर किसी के गम मिटा दी पोशिश करें आपको बहुत अच्छा लगीगा जो रिस्ते काम नहीं कर रहे हैं आप उनसे नाता त पोड़ सकती हैं दिल के मसलूमी उदाशे मैंसूस कर शकती हैं लेकिन आपका कारेश मंदिर जीवन बेहत अच्छा है अपनी कड़ी महना से मिली पहशान का मजली आपको एक सक्षम डीलर के रूप में देखा जा सकता है सभी कामों को सही समय और शहीं तरीके से पूरा करन कोई असान बात नहीं है किन्तो आप इसे पूरा जरूर करेंगी इस्तरासी के कारूबारियों को किसी पूरानी निवेश की वज़े सी आज घर्टा होनी की शंभावना ही अगर आशा प्यात्रा कर रहे हैं तो आपको अपनी समान की जादा देख भल करनी की जरूरत है या जिन्दगी के सबसे खास दिनों में से एक भी हो शकता है आपको प्रेम की गहराई का अनुभाव भी होगा निराशावादी रवये शे बची क्योंकि ना सिर्फ या आपकी शंभावनाओं को कम कर देगा बलकी सरीर की आंतिक शंतूलन को भी बिगाड़ देगा जिन लोग सूरत कामों को दिखाने के लिए अपना प्रेम पूरी तरह खिलनाएं इस राशी के जातकों को कारचेत्र में आवर्शक्ता से अधिक बोलने से बचना चाहिए नहीं तो आपके छवी खराब हो शकती है परवार के शदश्यों में यदि कोई आपसी मदभेच चल रही है त वह दूर हो सकती है आप अपने बिशनिस में कोई बदलाव करनी की भी प्लैन बना सकती है जो आपके लिए अच्छा होगा विदेश में लेन देन कर रहे हैं लोगों को थोड़ी सौधानी बरतनी के जरूरत है आज के दिन आपके लिए भागी के दुश्यकोर से भी बहु पुरा लाब उठाएंगी परवार के सदश्यों में यदि कोई आपसी खट पर चल रही थी तो वह भी दूर होती दिख रही है शौधानिया अच्छा आपको प्लैनिंग करते समय अपने बचट का ज्यान अपने बचट का ध्यान जिरूर रखना चाहिए दुश्यों के माम लाइफ के ड्रामी का हिस्सा बिल्कुल नहीं बनना है अपने ले कुछ नया और जबजस्त प्लैन जरूर बने आपको इस पश्ट तोर से इसे बचना चाहिए और अगर आप नहीं बस सकते तो आपको किसी का भी पक्ष नहीं लीना चाहिए दोनों विरोधी पक्षों को आ बारे में भी बताएंगी आप सब कुछ भूला करने शुरुवात के बारे में भी सोच सकती हैं जीवन में आत्म विश्वास के साथ एक नय उद्देश को लेकर आता है इसलिए शकरात्मक सोच के साथ इसका आनंदी आज आप समाजिक सरकल से कर्टाफ करने और अकेले रहन हैं याद रखे कि बिजान रिष्टे और वासिफुल जीवन को कभी भी महका नहीं सकती बात करते हैं करियर की कई दिनों तक लगतार काम करने के बाद अब परिणाम आपके पक्च में आ सकता है आपको अपने अधिकारी की इसे आपके अधिकारी भी आप पर प्रभावित हैं असरकारी एजिन्टा या बड़ी निगम आपके लिए लाप का संखेत भी लेकर आ सकती हैं जीतना सब कुछ नहीं होता बलके जीतने का प्रयास करना सब कुछ है आने वाले दिनों में धन और आमदनी के मुद्दों की तरफ आपका द्यान अधिक जा सकता है आपके आस पास कुछ रोजक चीजे होगी जिससे आप बोर नहीं होंगे आप मेंसे कुछ के लिए आपकी भवनात्म प्रतिबधता आपका अधिक समय लेखी बविश्य में सुनहरे मौके आपका इंतिजार कर रही हैं बस याद रखे कि हिम्मत का कोई अन्या दूश्रा विकल्प नह दिखें रोजाना आप साम को एक लंबे दोर लगाएं तो आपकी सेहत अच्छी रहेगी आज का उपाई आज अब गरीबों को पीले फलो का दान करें शुब रहेगा दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में जीवन में हमेशा सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ती रही आपका दें शुब हूँ